Hello students, कैसे हैं आप लोग? आज मेरे साथ मिलके Dicot Leaf की अनाटमी रिवाइस करोगे? तो चलो देखते हैं, दो Epidermuses होंगे, एक Epidermis होगा Upper जिसको आप क्या बोलते हो? A Daxial Epidermis, दूसरा वाला क्या होगा? Lower Epidermis, जिससे आप क्या बोलते हो? A Baxial Epidermis, दोनों ही Epidermuses किससे कवर होंगे? By a layer of cuticle, Epidermuses के बीच वाला टिशू क्या कहला आएगा? मीजोफिल, मीजोफिल में क्या होगा? Parenchyma, पarenchyma is of two types, यह लंबा वाला पarenchyma, जिससे आप बोलते हो Palisade, और यह गोल वाला पarenchyma, जिससे आप बोलते हो Spongy, राइट? वास्किलर टिशू में क्या आएगा? आपका Xylem आएगा, जो यहाँ पर बना हुआ है, और क्या आएगा? आपका Phloem आएगा, so Xylem and Phloem will comprise the Vascular Tissue, अब Vascular Tissue के साइड में कुछ special cells present होते हैं, जिन्हें आप क्या बोलते हो? bundle sheath cells, और lower epidermis पर क्या present होगा? stomatal 4, बस हो गया, dicot leaf.